जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देवराधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल, जो मनुष्य अपनी पूजा के समय पे बत्तीस नाम जो मैं बताने जा रहा हूँ, उसको रोज सुनता है या पाठ करता है पूजा के समय पे, दीपक लगाने के बाद में तो उसके ऊपर सभी देवी देवताओं की कृपा धीरे धीरे आने लगती है। कोई भी नाराज़ नहीं रह सकता। चाहे पूजन करें, चाहे हवन करें, चाहे प्रार्थना करें, इनका नाम लेना ही लेना चाहिए, क्योंकि यह सब देवी देवता आपके इर्द गिर्द यानी आपके आसपास ही रहते हैं। उनका प्रभाव आपके ऊपर पड़ता ही पड़ता है। फिर हम आपको रहस्यमय ज्ञान बताएँगे। ओम श्रीमन महागणाधिपते नमः, ओम उमा महेश्वराभ्यो नमः, ओम शची पुरंदराभ्यो नमः, ओम वाणी हिरण्यगर्भाभ्यो नमः, ओम लक्ष्मी नारायणाभ्यो नमः, ओम कुल देवताभ्यो नमः, ओम इष्ट देवताभ्यो नमः, ओम ग्राम देवताभ्यो नमः, ओम स्थान देवताभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो तीर्थेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ऋषिभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो सिद्धाय नमः, ओम नवग्रह देवताभ्यो नमः, ओम वास्तु देवताभ्यो नमः, ओम गुरुभ्यो नमः, ओम मातपितृचरण कमलेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो पितरेभ्यो नमः, ओम चतुष्षष्टि योगिनी देवेभ्यो नमः, ओम षोडश मातृका देवेभ्यो नमः, ओम सप्तघत मातृका देवीभ्यो नमः, ओम सप्तसागरेभ्यो नमः, ओम सप्त ऋषिभ्यो नमः, ओम सप्त नदीभ्यो नमः। ओम छम क्षेत्रपालाय नमः, ओम बम भैरवाय नमः, हम हनुमते नमः, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, ओम क्रीं कालिकाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो नारायणाय। हरे राम हरे राम राम राम, हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे हरे। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय काल विनाशिनी काली जय जय उमा रमा ब्रह्मानी जय जय सीता राधा रुक्मणी जय जय। ये जो बोला है, ये सब के अंदर आपके जितने भी देवी देवता हैं, सब इसके अंदर शामिल हो गए हैं। हर मनुष्य को रोज़ाना अगरबत्ती, दीपक, धूप देते समय इनका नाम अवश्य ले ले। धीरे धीरे घर में सुख, समृद्धि, शांति आने लगेगी। हाँ इतना ज़रूर है कि ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से मनुष्य को जो प्रकृति के अनुसार ग्रह नक्षत्र जो चलायमान है उनके अनुसार जो कष्ट मिलना है, वह कष्ट तो मिलेगा, परंतु कम कष्ट मिलेगा।
अब कोई ग्रह आपका बहुत खराब है तो वो तो कष्ट देगा ही देगा। हाँ, उसके निमित्त आपको जप कराना चाहिए, तप कराना चाहिए, अनुष्ठान करना चाहिए, दान देना चाहिए, अन्न का दान देना चाहिए, धातु का दान देना चाहिए, वस्त्र का दान देना चाहिए, जिससे दान देने से पाप कट जाते हैं और पाप कटने से आपको कष्ट की प्राप्ति कम होती है। तो मनुष्य को जब पैसा होता है, जब कमाई होती है उसके पास में, तो उस मनुष्य को अपने खराब ग्रह को पहले से ही अच्छे से कर लेना चाहिए, जप तप करा करके उनको शांत कर देना चाहिए, ताकि खराब समय पे वो आपको ज्यादा तेज गति से नहीं मारेंगे। जय मां, जय माता दी, जय मां कामाख्या। अब हम आते हैं रहस्यमय ज्ञान की ओर। जिस भी मनुष्य की लग्न पत्रिका में कोई भी हो, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, उनके बारे में हम बताने जा रहे हैं कि सप्तम भाव में यदि शनि, चंद्र और केतु बैठा हुआ हो, कोई भी मनुष्य हो जिसकी जन्म पत्रिका में लग्न चार्ट में शनि, चंद्र और केतु बैठा हुआ हो, तो मान करके चलें कि उसका पारिवारिक जीवन तहस नहस होगा ही होगा। पारिवारिक जीवन नहीं मिलेगा, पारिवारिक सुख नहीं मिलेगा, वैवाहिक सुख भी नहीं मिलेगा, यह मान करके चलें। और हो सकता है ऐसे व्यक्ति का या ऐसी स्त्री का दो विवाह होने की संभावना बनती है। और शनि, चंद्र और केतु यदि सप्तम भाव में बैठता है तो पुरुष यदि है तो अपने से बड़ी उम्र की स्त्री के साथ में संसर्ग करता है, और यदि स्त्री है तो वह चरित्रहीन होती ही होती है, यानी उसके दो या दो से अधिक पुरुषों के साथ में शारीरिक संबंध बनते ही बनते हैं। बिल्कुल अकाट्य है, इसको कोई काट नहीं सकता। जिस भी स्त्री या पुरुष का शनि, चंद्र और केतु सप्तम भाव में बैठा हुआ हो लगन चार्ट के अनुसार, तो मान करके चलें कि वह दो या दो से अधिक स्त्री पुरुषों के साथ में शारीरिक संसर्ग करता ही करता है। गृहस्थ जीवन ऐसे मनुष्य का कलहकारी होता है, बच्चे भी कम होते हैं और चरित्र रहस्यमय रहता है। दाम्पत्य सुख में कमी रहती ही रही है और गृहस्थ सुख में विवाद रहेगा ही रहेगा। जय माता दी, जय मां कामाख्या। अब इसका उपाय सुन लो। इसका उपाय यह है कि शनि ग्रह जो होता है, चंद्र ग्रह और केतु ग्रह, ये तीनों ग्रह एक साथ यदि बैठ जाते हैं तो विष योग के निर्माण होता है। साथ ही साथ में राहु की दृष्टि भी शनि और चंद्र पर पड़ती है, तो ऊपरी बाधा, प्रेत बाधा, यानी पिछले जन्म के कर्म के अनुसार कोई अदृश्य शक्ति उनके साथ में होती है, वह यह चरित्रहीनता का कार्य करवाती है। तो इसका उपाय यह है कि श्रीमद् भागवत कथा पुराण पितरों के निमित्त वह अवश्य कराना चाहिए, नारायण बलि अवश्य कराना चाहिए। हर तीन चार साल में यह काम अवश्य कर लें। और अमावस्या विशेष तौर से, क्योंकि प्रेत साथ में रहता है तो अमावस्या के दिन विशेष पूजन अर्चन करना चाहिए, पीपल के वृक्ष की पूजा करना चाहिए, पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक लगाना चाहिए और पीपल के वृक्ष के नीचे तने में, मटकी में दूध और पानी मिला करके अवश्य छोड़ना चाहिए। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।